आपके सामने एक और बेहतरीन क्वेश्चन है। मैं इसको बेहतरीन इसलिए बोल रहा हूँ ना क्योंकि ये क्वेश्चंस देख के बहुत लोग के माथा चकरा जाएँगे, लेकिन उतना भी नहीं है। आप देखोगे तो आपको आइडिया मिल ही जाएगा, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चंस में क्या बोला है वो चीजें मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बोला है कि सम ऑफ थ्री कॉन्जिक्यूटिव, देखो कॉन्जिक्यूटिव मतलब होता है क्रमशः, किसके बोला है एपी के। मान लो एपी के बहुत सारे टर्म होंगे, एपी के बहुत सारे टर्म होंगे, उसमें से मैंने कोई बीच का एक टर्म मान लिया, तीन है ना, तो तीन में से बीच का मैंने मान लिया कि लेट्स ऐसे करके let's three consecutive, three consecutive term of an APs. क्या है एपीज? एक मैंने मान लिया, बीच वाला मैंने मान लेता है एक्स, इसके बाद वाला क्या होगा एक्स प्लस डी, आगे बढ़ेगा ना एक्स प्लस डी, और इसके पहले वाला क्या होगा डी कम होगा ऑब्वियसली ना। यहाँ पे देखो, यहाँ जो था उसमें डी ऐड करोगे तो एक्स आ जाएगा, इसमें डी ऐड करोगे तो डी ऐड करते ही जाते हैं ना, ठीक है। हो सकता है मतलब डी की वैल्यू माइनस हो तो कम होते जाएगा, उससे क्या फर्क पड़ता है, डी की वैल्यू को पॉजिटिव निगेटिव की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है। अब अकॉर्डिंग टू अगर पहला बोलोगे, फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग बोलोगे कि इन तीनों का सम जो है 48 है, तो मैं ऐड कर लेता हूँ x minus d plus x plus x plus d equal to 48 according to questions. अब देखो x और x x three x हो गया, थ्री एक्स हो गया, और plus d minus d cancel हो गए, ठीक है, प्लस डी ये माइनस डी और प्लस डी कैंसिल हो गए, यहाँ पर आ गया 48, और x की वैल्यू क्या हो गई 48 डिवाइडेड बाई 3, तो x की वैल्यू क्या हो गई 16। मैं x नहीं चाहिए, हमें d चाहिए, ठीक है। X तो पता नहीं क्या है, x तो हमें पता नहीं, मैं तो माना हूं ना x, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मुझे दूसरा वाला कंडीशन से d मिलेगा, बोला प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट और लास्ट, पहला, पहला क्या है x माइनस डी, और दूसरा क्या है लास्ट वाला क्या है x plus d equal to क्या है 252। यही बोला है क्वेश्चंस में, जो बोला मैं वही कर रहा हूं, मैं दूसरा कुछ नहीं कर रहा हूं। बोला ना यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब multiplication, first and last term is 252। अब देखो a, a minus a plus b के फॉर्म में दिख रहा है कि नहीं, पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर इक्वल टू 252। अब देखो x की वैल्यू यहाँ 16 दिया तो 16 का स्क्वायर कर लो minus d square equal to 252। X 16 का स्क्वायर कितना होता है 256। अच्छा ये माइनस डी स्क्वायर इधर कर दो, प्लस डी स्क्वायर हो जाएगा, ये जो प्लस है इधर कर दो माइनस हो जाएगा, माइनस कर देंगे तो 4 आ जाएगा, और यहाँ डी स्क्वायर। अब डी की वैल्यू जो आ रही है वो क्या आएगा? प्लस माइनस टू आ जाएगा। देखो टू का स्क्वायर होगा ना, प्लस माइनस टू का स्क्वायर करोगे तभी डी स्क्वायर आ जाएगा। तो डी की वैल्यू क्या आ गया? प्लस माइनस टू आ जाएगा। अब यहाँ पर ऑप्शन जो दिया उसके हिसाब से लगा दो। देखो प्लस टू दिया है, माइनस टू नहीं दिया। अगर दिया रहता तो भी मैं टिक कर लेता। तो ये आपका आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। धन्यवाद आपको ये वीडियो देखने के लिए।